Hey guys, I am Kritika from AMZ Blast. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है trademark. trademark लेना मैंडेटरी है न्यू सेलर्स और ओल्ड सेलर्स के लिए, ताकि कोई भी अदर सेलर्स आपके लिस्टिंग में जंप ना कर पाए। देखिए, trademark होता है एक स्पेशल सिंबल और logo, design और नेम जो आप अपने brand name की तरह product पे रखते हो। ये brand name जो है ये आपको दूसरे सेलर से डिफ्रेंशिएट करता है और लीगली आपके पास एक डॉक्यूमेंट होता है जो कोई भी सेलर्स आपके सिमिलर brand name के साथ product लिस्ट नहीं कर पाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि आप खुद का प्राइवेट लेबल ब्रांड बना सकें। चलिए अब वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जान के benefits of a trademark on Amazon. सबसे पहला बेनिफिट है ब्रांड आइडेंटिटी एंड reputation. आपके ब्रांड के खुद की आइडेंटिटी बनती है और एक रेप्यूटेड ब्रांड होता है Amazon पे जिसको Amazon भी प्रमोट करता है। सेकेंड है powerful tools on Amazon brand registry. आपके पास एक्सेस होता है ब्रांड रजिस्ट्री का, जिसमें आप अपने डिस्क्रिप्शन में इमेजेस का यूज़ कर सकते हो और जहाँ पे आप इमेजेस अपलोड कर सकते हो वहाँ पे वीडियो का। तो आपके पास ऑप्शन होता है ए प्लस डिस्क्रिप्शन और ई बी सी जो है एनहांस्ड ब्रांड कंटेंट, ताकि आपका एक बहुत ही अच्छा स्टोर फ्रंट बन सके। थर्ड है make it easier to take legal action against unauthorised sellers. तो देखिए, कोई भी और सेलर्स आपके लिस्टिंग में जंप नहीं कर पाएगा जब तक आपका आर यानी रजिस्टर्ड trademark नहीं आ जाता। trademark आइडेंटिफायर में आपके पास होता है टीएम और आर। टीएम का मतलब है जब आपका एप्लीकेशन नंबर आपको मिल जाता है जो विद इन अ वीक मिल जाएगा, और आर सिंबल को आने में यानी रजिस्टर्ड trademark को आने में लगता है सिक्स मंथ्स या उससे ज़्यादा का समय। इसमें इंडिया के legal website IP India wait करती है कि किसी को कोई ऑब्लिगेशंस ना हो। नेक्स्ट है increases customer confidence and loyalty. देखिए, कस्टमर को एहसास होता है कि आपका एक प्रॉपर स्टोर फ्रंट है, उस पर रिव्यूज़ है, आपके स्टोर नेम पे बहुत सी फीडबैक आई है, तो आप लॉयल भी है और आप वहाँ से नहीं जाओगे अगर product जो है उसकी क्वालिटी कैसी रहेगी, वो सब चीज़ें उसमें आती हैं। नेक्स्ट है prevent other users from similar branding that could confuse customer. तो देखिए, अगर आपका सेम product है लेकिन brand name भी सेम है डिफरेंट सेलर्स के साथ, तो वो लोगों में कंफ्यूजन क्रिएट करता है। तो ऐसा कंफ्यूजन ना हो तो आप trademark ज़रूर लीजिए और अपने brand name को यूनिक बनाइए। नेक्स्ट है provides a legal basis for enforcing your rights against infringers. देखिए, आपके पास लीगली एक डॉक्यूमेंट होगा, जैसे ही आपके लिस्टिंग में कोई जंप करता है आप Amazon के साथ कस्टमर सपोर्ट के साथ बात करके उन सेलर्स को अपनी लिस्टिंग से हटा देते हो, क्योंकि तब आपकी खुद की क्लोज लिस्टिंग बनती है प्राइवेट लेबल ब्रांड के साथ, ना कि ओपन लिस्टिंग।
चलिए अब मैं बात करने वाली हूँ कि आप brand name जो है वो कैसे चुन सकते हैं और कहाँ उसके बारे में सर्च कर सकते हैं। brand name आपको यूनिक लेना होगा क्योंकि सब कुछ उसके ऊपर टिका है। कई लोग लोगों के साथ भी अप्लाई करते हैं trademark. हम रिकमेंड करते हैं शुरू में brand name के साथ जाइए, अदरवाइज जो भी आपका trademark अप्लाई कर रहे हैं, trademark अटॉर्नी जो है, आप उनसे ज़रूर बात कीजिए। अगर आपने फाइंड आउट करना है कि जो भी आपका यूनिक brand name है वो अवेलेबल है या नहीं, तो आप ऑफिशियल वेबसाइट जो है इंडिया की, जो है intellectual property India, IP India, उसको विजिट कर सकते हो और trademark के एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन को देख सकते हो। नेक्स्ट हम मूव करेंगे कि brand name के लिए आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहले है यूनिक brand name का यूज़ कीजिए। ऐसा कुछ नेम जो बिल्कुल यूनिक हो, आपको लगे कि किसी का भी नहीं है, वो आप चुनिए। आजकल आप AI based system, chat GPT, Gemini, Claude, उन सब का यूज़ कर सकते हो क्योंकि वो आपको देगा कुछ यूनिक नेम निकाल के, या फिर आप वेबसाइट जैसे कि नेमलिक्स वगैरह का भी यूज़ कर सकते हो। सेकेंड है consider getting help from a trademark attorney. जब भी आप खुद से सर्च कर रहे हो उसके बाद भी जो भी आपके trademark के लिए अप्लाई कर रहे हैं, चाहे वो सीए है, अटॉर्नी है या कोई और पर्सन है, आप उनसे ज़रूर एक बार पूछिए कि brand name अवेलेबल है या नहीं और किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, इवन कौन सी क्लास में रजिस्टर करना चाहिए। नेक्स्ट है keep track of your application status. एक बार आपने trademark के लिए अप्लाई कर दिया है तो आप एप्लीकेशन स्टेटस को बार बार देखते रहिए क्योंकि बीच में कुछ एरर भी आ सकते हैं ताकि आप उसको जल्दी से रिमूव कर पाएँ। नेक्स्ट है respond promptly to any communication from the trademark registry. Trademark registry से कोई भी अगर इंफॉर्मेशन आपको आती है फिल करने के लिए तो आप ज़रूर उसको फिल कीजिए। अब मैं नेक्स्ट आपको बताना चाहती हूँ ऑलरेडी रजिस्टर्ड जो Amazon पर brand name है, लेकिन हमें आइडिया मिल जाएगा कि सेलर्स ने कैसे काम किया है। देखिए फर्स्ट जो है वो है गोल्ड टोन। टू वर्ड्स को एक साथ मिलाया है, गोल्ड और टोन। सेकंड देखिए मेलिटा। थर्ड देखिए बी फोर ब्रेन। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो अल्फ़ाबेट और डिजिट्स का साथ में कॉम्बिनेशन है। नेक्स्ट है B U double N one. Next है जीवो, जेड डी वी ओ और नेक्स्ट है यूटोपिया। ये सारे नेम जो है Amazon पे अवेलेबल है। तो इस तरह के यूनिक brand name में जाना है। आप ऐसा मत सोचिए कि जिस तरह के आप प्रोडक्ट में गए हैं उसी तरह का नाम होना चाहिए, क्योंकि आप डिफरेंट brand name रख सकते हो, क्योंकि अगर यूनिक होगा तभी उसमें कोई एरर्स नहीं आएगा और ना ही कोई आगे उसको अप्लाई करेगा। अब मैं आपको बताना चाहती हूँ कुछ लिस्टिंग जिसमें आपको दिखेगा कि ब्रांड रजिस्ट्री का क्या इंपॉर्टेंस है, और साथ ही साथ हम जाएंगे IP India website में और सर्च करके देखेंगे कुछ यूनिक नेम। जैसा कि आप देख पा रहे हैं अभी मैं हूँ Amazon डॉट कॉम पर, क्योंकि मुझे लगा डॉट कॉम का रेफरेंस लेना बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे।
अब देखिए ये एक रजिस्टर्ड मार्क वाला लिस्टिंग है। ब्रांड का नाम देखिए आर यहाँ पे लिखा है एक्वा ओएसिस, और इसकी इमेज देखिए, फर्स्ट इमेज इन्होंने पूरा पैकेजिंग के साथ इमेज यहाँ पे लगाई है और ये एक मिस्ट ह्यूमिडिफायर है। अगर आप इसकी इमेज क्वालिटी देखें, लास्ट इमेज में यहाँ पे सिक्स वीडियोस अपलोड की है, तो अगर आपका ब्रांड रजिस्टर्ड होके आ गया है तो आप डेफिनेटली एक प्रोडक्ट वीडियो तो डाल ही सकते हो। अब हम मूव करेंगे प्रोडक्ट के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में। तो देखिए प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन में सबसे पहले एक्वा ओएसिस ब्रांड का जो logo है वो है विद design. उसके अलावा देखिए यहाँ पे इमेजेस का यूज़ किया है विद टेक्स्ट। बहुत इजीली चीज़ों को अच्छी तरह से डिफाइन कर दिया है कि कैसे कैसे आप ह्यूमिडिफायर का यूज़ कर सकते हो और कहाँ पे ये चीज़ यूज़ हो पाएगी। तो देखिए ये रही इस प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन। तो अब आपको पता चल गया होगा कि डिस्क्रिप्शन बनना कितना इम्पॉर्टेंट है विद इमेजेस। अब मैं आपको Amazon dot com के इसी ब्रांड का स्टोर फ्रंट भी दिखाऊंगी। आप देख सकते हो यहाँ पे ब्रांड में लिखा है एक्वा ओएसिस, जेनरिक नहीं है। अगर आप New Seller हैं तो आपको यहाँ पे जेनरिक लिस्टिंग करनी पड़ेगी, लेकिन जैसे ही आपका रजिस्टर्ड मार्क आ जाता है, trademark एप्लीकेशन रजिस्टर्ड हो जाती है, आप अपने brand name का यूज़ कर पाएंगे। साथ ही साथ आप देख सकते हो जो भी टाइटल में आपने शुरू में brand name रखा है उसी brand name से आप अप्लाई कीजिए अपने रजिस्टर्ड trademark पे। जब आप ब्रांड एक्वा ओएसिस पे क्लिक करते हैं तब आपको दिखता है इसका कंप्लीट स्टोर फ्रंट। ये देखिए कितनी सारे यहाँ पे जो है वो प्रोडक्ट है। अब हम जाएंगे trademark सर्च करने। देखिए गूगल पे मैंने लिखा था trademark सर्च और सबसे पहले आपको मिला पब्लिक सर्च की वेबसाइट। एक्चुअल में इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है Intellectual Property India। आप क्लिक करेंगे, कुछ ऐसी वेबसाइट आपको दिखती है। यहाँ पे देखिए आपने जाना है रिलेटेड लिंक्स में और यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है पब्लिक सर्च, इस पे क्लिक करेंगे, यस पे क्लिक करेंगे। ये देखिए ये कुछ ऐसी वेबसाइट दिखती है। अब trademark जब भी आप अप्लाई करते हैं आपको पता होना चाहिए कौन सी कैटेगरी में अप्लाई कर रहे हो और उसमें क्लास की डिटेल्स। तो देखिए जो भी क्लास डिटेल्स का यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन आपको दिख रहा है उसको हम लिंक को ओपन करेंगे और यहाँ पे आपको दिख जाएगी EUIPO, जहाँ पे आप क्लासेस को डिफाइन कर सकते हो। यहाँ पे देखिए नाइस क्लास करके एक ऑप्शन है, हम क्लिक करेंगे वन टू फोर्टी फाइव और सबसे ज़्यादा जो trademark अप्लाई होते हैं वो होते हैं क्लास ट्वेंटी वन पे। अब आप देख सकते हो ये है होम एंड किचन का। क्लास ट्वेंटी वन पे हम क्लिक करेंगे तो हमें पता चल जाएगा हाउस होल्ड और किचन यूटेंसिल्स एंड कंटेनर्स का trademark इसमें आता है। अगर आप मूव करेंगे क्लास थर्टी फोर पे तो देखिए टोबैको एंड टोबैको सब्सटीट्यूट्स। अगर हम ट्वेंटी टू पे क्लिक करें तो रोप्स एंड स्ट्रिंग। तो सारी इंफॉर्मेशन जो है वो यहाँ पे गिवन है। अब हम trademark का जब भी सर्च करते हैं कोई यूनिक नेम होना चाहिए। पहले मैं नाम सर्च करूंगी जो बहुत कॉमन है, एक्वा।
क्लास होम एंड किचन का है तो 21। यहाँ पे आपको जो है वो जो नंबर गिवन है वो आपको डालना होगा 342579 and click on search option. अब आप देख सकते हो जो एक्वा है वो पहले से गिवन है, यानी मुझे कुछ यूनिक लेना पड़ेगा। वर्ड मार्क है एक्वा प्योर, प्रोपराइटर का नाम, एप्लीकेशन नंबर देखिए, आप एप्लीकेशन नंबर से फाइंड आउट कर सकते हो कि आपका trademark रजिस्टर्ड है या नहीं। क्लास और क्लासेस 21 पे, स्टेटस है अबेंडेंट। अबेंडेंट का मतलब है ये जो पर्टिकुलर सेलर है उसने इस trademark को छोड़ दिया है, तो आप अपने अटर्नी से बात कर सकते हो कि क्या आप इस सेम के साथ अप्लाई कर सकते हो या नहीं। देखिए trademark के भी डिफरेंट टाइप के स्टेटस होते हैं, जैसे कि marked for exam, objected, refused, abandoned, advertised before accepted, accepted and advertised, opposed, withdrawn, registered, remove. तो डिफरेंट टाइप के trademark स्टेटस हैं जो आप अपने trademark अटॉर्नी से पूछ सकते हो। इसके अलावा देखिए एक्वा प्योरा नाम से भी है। वर्ड मार्क देखिए नेक्स्ट जो है aqua fresh, flex and direct, different type के वर्ड्स का यूज किया है और यहाँ पे स्टेटस है विड्रॉन। उसके बाद देखिए डिफरेंट टाइप के आपको एक्वा के साथ वर्ड्स के trademark मिलेंगे। तो ये जो trademark है इस पर्टिकुलर नेम के साथ वो अवेलेबल नहीं है। अब हम करेंगे सेकेंड सर्च। trademark की वेबसाइट में जाना है, रिलेटेड लिंक में पब्लिक सर्च। अब मैं क्या करती हूँ, कुछ यूनिक नेम डाल देती हूँ जिसकी कोई सेंस नहीं है, क्योंकि हम brand name यूनिक रखना चाहते हैं, क्योंकि trademark का सिंबल है T M. So let just put T M T M. Class क्या है हमारा 21, 4 9 7 8 2 1। ये देखिए अब यहाँ पे कोई भी नेम्स नहीं है, मैचिंग trademark भी नहीं है, इंटरनेशनल नॉन प्राइपराइटरी नेम्स कुछ भी नहीं है। इसका मतलब है इस तरह का brand name जो है वो अवेलेबल है। सो गाइस आई होप आपको पता चला होगा, क्योंकि यहाँ पे आप क्लास डिटेल्स भी जान सकते हो। यहाँ पे आपको बस सेलेक्ट करना है कौन सी क्लासेस में आप इंफॉर्मेशन ले सकते हो, और जो IP India की वेबसाइट है वहाँ पे आप trademark सर्च कर सकते हो। ये सब इन्फॉर्मेशन आपको हमारी ब्लॉग पोस्ट में भी मिल जाएगी और आप उसमें डिफरेंट टाइप के स्टेटस का यूज़ कीजिए। लेकिन trademark जब भी आपने अप्लाई करना है वो किसी ऐसे पर्सन से अप्लाई करवाइए जिनको trademark की नॉलेज हो और आपका trademark जो है वो रजिस्टर्ड होके आ जाए। So I hope you guys like this video.